शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जाओ जाओ जोँए तुम्याब मुझे तुमसे कोई बात ने कर लीज अपने घर चली जाओ मैं वैसे भी बहुत दुखी हूँ कि मेरे अपने घरवालों ने यहां तक की मेरी माँ ने भी मुझसे जूट बोला लेकिन उसे परताष्ट नहीं हो रहा कि कि तुमने तुमने भी मुझसे जूट बोला रिचा मैंने तुमसे जूट नहीं भोला है तुम मेरे बात सुने को तयार ही नहीं हूँ मेरी क्या गलती है। – मुझे भी दू दिन पेरले पता चला है क्यांगली। गलती है रिचा… तुम्हारी गलती है। डु दू तिन पेरले बता चला था तो भी ? मुझे ने बतायैं.. थे श्यों नहींailें.. घुिक नहीं बतायाे लेकिन.. क्या इतनी चोड़ी बात है कि तुमने मुझे बताना जरूरी तक नहीं समझा सोचो तुब ले अठाइस तिल ने अजली बहर जाएगी और इसके मौत की जिम्हेदार सिर्फ मेरी कुंड़ी नहीं होगी हरका अटी, बड़ी दादी, आम्मी के साथ साथ तुम भी हो, रिजान तुम असे अपनी सगी बहन से जादा मान्दी थी ना तुम्हारी वही बहन मारी खुशी के लिए अपरी चान्द कवा देगी अजली की मौत का पूछ अजली की मौत का पूछ अजली की मौत की बहन थी याज यह सच मानो, मुझे पहले से इस बात की भनक भी नहीं थी याज जो दिन पहले तो पता चल गया था ना तुम्हे क्या कर लिया तुम्हे अजली को डिनर पर ले जाकर उसे शौपिंग कराकर गोल गपे खलाकर तुम्हे प्राइस्चित हो गया तुम्हेरा प्राइस्चित अब तो तुम्हे भी पता चल गया ना यश तुम्हे भी क्या कर लिया अब चुब क्यों पताओ यश क्या किया तुम्हे कहना क्या साथी हो तुम्हे तुम्हे ने लगता जो कुछ भी हो चुका है उसकी बुन्याद पर हम अपना रिष्टा करा कर पाएंगे मन में इसनी बाते इतना गिल्ट अगर हमें रिष्टा बना भी लिया तो तो ठीकेगा नहीं तो क्या तुम ये रिष्टा तोड़ने की बात कर रहे हो यश अगर रिष्टा टूटता है तू टूट जाए तुम्हे सब भूल भी केस सकते हो यार इतना भी नहीं सोचा अगर हमार रिष्टा तूटा तो अजली ने जो कुछ भी हमारे ने किया तो सब बेकार हो जाएगा नहीं सोचना मुझे कुछ नाहीं कुछ समझना एंगा नाहीं मुझे कुछ चाहिए ना ये रिष्टा ना ये कुछी ना तुम ना अंजली ना ये साधी तुम मैंसा बोल भी कैस सकते है इस में हिम्मत कैस है वे असा बोल भी कि ये तु क्या कर रही थी रिचाब येश्ची पे हाथ ठा रही थी माना कि येश्ची से हमारा रिष्टा सिफ कुछ ही दिनों का है लेकिन जितने भी दिनों के लिए हम उनकी पत्नी है ना उनके सम्मान की रक्षा करना हमारी जिम्मेदारी है और तो तो जानती है ना कि हम कभी अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं अटते है ये शी पे कोई हाथ उठाए ये हम बरदाश्ट नहीं कर सकते है कभी ये है नहीं डाए ये हम अब क्या करें अब क्या करें किनम एसे हाथ तो हाथ धर्के तो नहीं बैठ सकते हैं हमने कुछ तो करना है पड़ेगा तुम ठीक कह रहे हो याश लेकिन पहले हमें आंजली के पास जाना चाहिए लेकिन उसरे हमारी पाते सुन तो नहीं लिए होंगी जा गोपाल यशी और रिचा बहुत प्यार करते हैं तूसरे को येकिन कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है उन दोनों के बीच इसकी वज़े से पुरा घर परिशान है और अभी जो हमने उन दोनों की बाते सुनी ना उसे तो ऐसा लग रहा है जैसे उनके छगड़ी की वज़ा हम ही हैं ऐसा तो नहीं होना चहिए ना गोपाल अब हमारे पास सिर्फ अथाइस दिन और बच्चे हैं हमें किसी भी तरीके से यहश्ची और रिचा कि मेच की कालत फेर्न को दूर करना होगा गोगा ताकि खुशी खुशी उन दोनों की शादी हो जाए और रिचा है इस घर में बहु बनकर आ जाए गोपाल आखिर उन दोनों की खुशी के लिए ही तो हमने नब्य दिन की शादी किये हैं तुम रुखो यश्ची मुझे चाने दोन्चली के पास सुरी रिचा हमारी वजह से तेरे और यश्ची के भी चितना कुछ हो रहा है सच्छमान हमकभी भूल से भी तेरे और यश्ची के भी चाने तेरी बचे से कुछ जी हो आँ अंजली बल्कि तू ने ही चुव आरे लेखिया है उसका एसान हम सिंदी की बढ़ नहीं चुका पाईगे सिंदी की बढ़ नहीं कि यह अपनी जान भी दे सकते हैं और मैंने भी बोला था ना आज के बाद यह जान बान देने की बादे मात करना ठीक है ठीक है मैं करेंगे अंपर तू बता हम जो कहेंगे वो करेंगी ठीक है जो तू कहेंगी वो करोंगी तू सुन։ अँख जो कह रहे हैं ना इचे जान से सुन चुनकर गूल मत जाना हमेशा के लिए याद रख लेगगर फिर जब तू घर में आएगी तो तुझे सब बहुत सारा प्यार देंगे, तुझे कोई परिशानी नहीं होगी। हाँ. चल, आजा हमारे साथ. देख, हम तुझे सुझाते हैं कि रसोई में कौन सी चीज कहां रखिया। रिचा ध्यान से सुनना और हमेशा के लिए याद रखिया। यह देख, फिर नहीं सारी डाले हैं और यह आटा, चावल, सुझी और मैदु, रखिया। हाँ, इस भीएड़ जाखिया। और यह चायड़ मत्यक्न कोई यह मसाले दानी। यह लाल डालमिर्च और यह लालमिर्च मतलब यह कशमीरी लालमेच और यह तीक लालमेच धिक नहीं लिक्क राखा मैंने सुख राख के रखार सुझन तीख रादी कांति एसलिए उनके खाने में सिर्F उरसीर कशमीरी लालमेची चाथ रखा आ है यह ना यह चोटी दादी का कम रहेkins कर देद है हां तो छोटी दादी रोज सुबा मंदिर चाती है रिचा हम ना उनके मंदिर जाने की सारी दर्यारिया रात को ही करके रख देचे हैं फिर रिचा उन्हें सुबा कुछ ढूंड़ना ही नहीं पड़ता अच्छा सुन छोटी दादी ना बिना कुछ खाय पीए मंदर के रिए तो तू ध्यान रखना वो जैसे ही मंदर से वापस आये उन्हें नाष्टा करने के लिए पिल्खा दे ना अगर जरा भी देर हो जाये ना तो छोटी दादी को आइसिडिटी होने लग जाती है अब बड़ी दादी के कमरे में चलते है हम अंदर जाएंगे ना तो बड़ी अधिया करना बड़ी दादी दो से तीन बार उटकर रात को पानी पीती है और हाँ दिन में खाना खाने के बाद वो एक घंटे सोती है अबर उस बीच कहर में शोर्शरबा हुआ ना तो बहुत नाराज हो जाती है अज़ए ज़ए आज़ए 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 अज़ए आ वो हम तो रिचा को घर की बारे में सब कुछ समझा रहे थे कुछ दिनों बाद तो पूरा गर इसे ही संबालना है ना अरे हम तो बता नहीं भूल गए रिचा उमा काकी और मुकेश का का सुब सुब बिना दूद वाली चाय पीते हैं याद रखना दूब मामी जी तो अपना ज्यादातर काम खुद ही करती हैं लेकिन तू ना गुलकन के लिए बहुत सारी खाने पिने की चीज़े मंगबा के रखना वरना वो बिचारा दुखी हो जाएगा हमारी 90 दिन की शादी का अग्रीमेंट यहां देखिये हमने साइन कर दिया है इसलिए आपके पास भी इंकार करने का कोई कारण नहीं है इसलिए तो कहते हैं त्रिया चरित्र के आगे सारे चरित्र फेल है नैन मटकता करके मेरे भोले भाले पोते को बर्दला रही है जोगया इतनी बार अंजले की जान पर बनाई और यह सब सब इसमें क्योंकि उसने मुझ से शादी कि और यह रहा इस घर का सबसे खास कम्रा क्योंकि यह तेरा अप्ना कम्रा जो बनने वाला है तुँ अंदर से सब देख? हम यही से बताते है जो अल्मारी दिख रहे है ना सामने उसकी पहली दराज पे यह थी के रुमाल, ताई और मोजे रखे और दूसरी वाली दराज पे श्ष। तर्वासी के बहार से नहीं, कंदे के अंदर आकर बता. अरे, नहीं, नहीं, हम यहीसे बताते हैं ना? श्श्ट , छल आवा राम से बता. देख, कपड़े तो सामने ही रखे, तुझे देखी जाएंगे, लेकिन ये ध्यान से सुझे, यश्ची की सारी घड़िया ना, यहां इस दराज में होती है, यहां पे उनके एरफोन, मुबाइल चार्जर और लैपटॉप चार्जर, ध्यान से सुन ले रिचा, जरा सा बीदर और अगर हो जाए ना, तो खला मचा देते हैं, और ये तो देख तु जरा, ये हिस्सा हमने पहले से ही तेरे कपडों के लिए खाली रखा, जब तु आएगी ना, तो तुझे अपना सामान रखने में कोई परिशानी नहीं होगी, वैसे तो हमने तुझे लगबख सब बताई दिया है, और तेरी याददाश पैसा कोई शक नहीं है, लेकिन हाँ, फिर भी, हमने इस डाइरी में तेरे लिए सब कुछ लिख दिया है, किसको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, तुझे कप-कप क्या करना है, वगयरा वग सबसे जरूरी बात तो बताने ही भूलगे, निचा, यहाँ किसी भी कमरें में जाने से पहले ना, नौक जरूर कर लेना, कितना कुछ कर ili, अजली, मेरे लिए? मजी, इस घर में सहरासी मी तकलीफ ना हो, इसके लिए कितना कुछ सचाया हि उसना, यहको चांदे कि उसके हिससे में ग tua आने वाना है, अब हमसे बर्दाषधे ही होता है अश्ण. अब बर्दाषधे ही होता हुट ह। इच्छा, मैंने सोच लिया अपने क्या करने बड़े दादों ने मेरे कुणली दोष के बार में बताया था ना अब इससे बचने का रस्ता भी वही दिखाएंगे कुछ तो करना पड़ेगा होंने हम ऐसे हम ऐसे अंधली को मत्यों नहीं देख सकते हम हम कल चुबे पड़े दादों के पास चले जाते तुम मिल्कुल ठीक है रो याश हमें कोई न कोई रास्तों निकालना ही बड़ेगा मैं कल सुबह आती हूं तुमारे पास पांचाली का सखा मन कर तूने उनका साथ निभायम कोकुल की रक्षक लिए गोवर्धन उंगली पे उठाया दुख की घड़ी में मेरा साथ निभाना पठता मस में राह दिखाना लट्टू गोपाल लट्टू गोपाल मेरों प्यारों गोपाल नैनों से रिछाए मन मुहेरे गोपाल लट्खत लट्लान जैल जबी नोरे गोपाल माखन चटोरां कितना त्यारा है गोपाल रटू गोपाल मेरा माधब गोपाल नैनों से रिछाए मन मुहेरे को थैंक यू सो मज़ गोपाल अज आपकी तरफ से सबसे पहले हमें ही है हमारे जन दिन का इतना सुंदर गिफ्ट मिला हम जानते है वो रिचा है ना वो भी दोड़ी दोड़ी चिलाती हुए है कि अपड़े अजली है और माई वो रिचा नहीं आप आए को लिए हमारे लिए हल्वा सरूर बनाएंगी आज तक है सनिया मैं अजली का जन दिन हो और हमने मोंकीडाल का हल्वा नबनाया कितना खुए शुकर खाती है हाई माशू, ठीक है फिर तुम आग्रा निकर जओ और जेके स्वीट्स के फ्रेंचाइजी की जितने भी पेपर वर्क हैं उन्हें पूरा करके ही यहान की चिंता मत करो, मैं सब देख लोगा हूँ अरे जाओची आप पहनी कीजिए नहीं आप बैठके हम आपके लिए चाय बनाते लाते हैं आपके आगे आग उगली थी, कि मैं अत्याचारी हूँ हमेशा से अंजली पे अत्याचार करती आ रही हूँ थपड़ बढ़वाके बहुत सुकून मिलाओगा ना तुम्हें बोल बोलती क्यों नहीं रग्वान पे छाले पढ़ देयां तेरे हाँ अलका, यह क्या कर रही हो तुम? हाँ हाँ अब तो मेरी हर भाग पे आपको खोट नजर आएगा ना? सब सुमझती हूँ मैं किशोरी काकी, मैं आलका की तरफ से माफी जाता हूँ अच्छा किया तुमने जो मुझे यह सब बता दिया हरना मुझे तो पता ही नहीं चलता कि आलका ने अंजली के साथ क्या क्या किया कोई बात में आलका जी सब भाग्य का खेले जिसके नसीब में जो लिखा है वो तो उसे भुगत नहीं पड़ेगा नहीं किशोरी काकी यह भाग्य का नहीं किसी की गंदी सोच का खेले अच्छी को खिलोने की तरह इस्तेमाल की आलका लेकिन अब मैं उस पर और अत्याचार नहीं होने दूगा किसी दबाब में आकर मैं उसे उसके सपनों का गरा नहीं घोटने दूगा कि अच्छी करें अच्छी मेरे लिए मुझे इस घर में जरासी भी तकलीफ नहीं उसके लिए किटना कुछ सोचा है उसने मैंना यह कुछ जाने के उसके हिस्से में क्या नहीं हम उसे परताश्ती होता है मैं क्या गर हूँ हमारे यार उपने से हमारी रिचा की खुशिया जुडिये उसकी कुशी के लिए तो हम अतनी जान भी दे सकते हैं लालाजी यह हमारी रिचा की होने वाली ससुराल है लालाजी सताइस दिन तो रही गए है एक अनोखी बंधन से बंधे अंजली की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाए शेमारू उमंग झालाजी